आप सभी को नमस्ते। मैं Ajay Bhola अर्श कैंपस में आपका स्वागत करता हूं। आज हम यजुर्वेद में पढ़ेंगे उनतीसवां अध्याय। इससे पहले हम अध्याय आरंभ करें, अगर आप इस चैनल पर नए हैं इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली नोटिफिकेशंस आप तक शीघ्रता से पहुंच जाएं। आइए गायत्री मंत्र के साथ आरंभ करें। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ शांति शांति शांति। आइए आरंभ करें। हे अग्नि, आप समिधा को प्रज्वलित करें। आप मतिमान के हृदय के प्रिय भावों को भी देवों तक पहुंचाएं। आप मधुर घी का सेवन कीजिए। आप सर्वज्ञ हैं। आप हवि वहन करके बलशाली देवता को उसे भेंट कीजिए। हे अग्नि, आप देवताओं का पथ घी से अभिसिंचित व उन्हें हवि से आप्यायित कर दीजिए। आप सातों दिशाएं सींच दीजिए। आप यजमान के लिए स्वधा धारिए। हे अग्नि, आप सर्वज्ञ हैं। आप वसुओं से प्रेम रखते हैं। आप प्रीतिपूर्वक अग्नि को ले जाने व अन्न को पवित्र कीजिए। आप वंदनीय हैं। देवताओं से युक्त अदिति देवी प्रसन्नता सहित सविता देव को धारण करें। अदिति देवी का कुश का आसन विस्तृत है। अदिति देवी सुखदाई हैं। अदिति देवी पृथ्वी पर अपनी विशालता से फैली हुई हैं। देवी के द्वार सौभाग्यदाता बहुत स्वरूप व पंख के आकार वाले हैं। खोलते और बंद करते समय वे उदात्त ध्वनि करते हैं। ऋषि, सती और कवियों द्वारा खोले जाने पर जाने में सुकर हों। हे रात्रि और उषा देवी, आप स्वर्णमयी श्रेष्ठ शिल्पी व रित की योनि हैं। हम यहाँ आपको स्थापित करते हैं। आप मित्र देव और वरुण देव के बीच भ्रमण करती हैं। आप यज्ञ का मुख हैं। आप यज्ञ को ज्योतित करने वाली हैं। दोनों देव प्रथम वंदनीय हैं। सारथी युक्त रथ वाले और श्रेष्ठ वर्ण वाले हैं। आप सभी भुवनों को देखते हुए जाते हैं। आप यजमान को उनके प्रिय कामों के लिए प्रेरित करें। आप दिशाओं और प्रदिशाओं को प्रकाशित करते हैं। आदित्य गणों के साथ भारती देवी व रुद्र गणों के साथ सरस्वती देवी हमारे यज्ञ की रक्षा करने की कृपा करें। वसुओं के साथ आमंत्रित इड़ा देवी यज्ञ की रक्षा करने व हमारे लिए अमृत धारने की कृपा करें। त्वष्टा देव ने देवों को चाहने वाली वीर संतान पैदा की। त्वष्टा देव ने शीघ्र जाने वाले अश्व पैदा किए। त्वष्टा देव ने सारा विश्व पैदा किया।
त्वष्टा देव बहुरूपी जगत के कर्ता हैं, होता यज्ञ करने की कृपा करें। हे वनस्पति देव, आप अग्नि की कृपा से घी से घोड़ों को भली भांति सींचिए। अन्न में हवि को देवों और उपदेवों के पास पहुँचाने की कृपा कीजिए। आप हवि को अन्य देवों के पास पहुँचाने की कृपा कीजिए। हे अग्नि, आप तुरंत उत्पन्न होते ही बढ़ोतरी को प्राप्त हो जाते हैं। आप यज्ञ को धारण कर लेते हैं। आप अग्रगामी स्वाहा कर के हवि समर्पित किए जाने पर आप उसे स्वीकार करते हैं। आप आगे चलिए, आप हमारा कार्य साधिए। आपकी कृपा से देवगण शीघ्र हमारी हवि को स्वीकारने की कृपा करें। हे मेघदेव, आपकी गति बाज पक्षी की गति जैसी है। आप हिरण बाहु की तरह चंचल हैं। आप सर्वप्रथम उत्पन्न हुए। उत्पन्न होते ही आपने क्रंदन किया। आप समुद्र से उत्पन्न हुए। उत्पन्न होते ही आप स्तुत्य हो गए। आपकी महिमा सर्वत्र व्यापक हो गई। वायुदेव ने यम के द्वारा दिए गए घोड़े को रथ में जोता। इंद्रदेव सबसे पहले इस घोड़े पर बैठे। गंधर्व ने इसकी लगाम ग्रहण की। वसुगणों ने इसे सूर्यमंडल से निकाला। हे मेघदेव, गुप्त वर्ण के कारण आप यम हैं। गुप्त व्रत के कारण आप आदित्य हैं। गुप्त व्रत के कारण आप तीनों लोकों में व्याप्त हैं। आप सोम के साथ एक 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 मेघ हैं। स्वर्ग लोक में आपके तीन बंधन बताए गए हैं। हे मेघदेव, स्वर्ग लोक में तीन बंधन बताए गए हैं। तीन ही बंधन जल में बताए गए हैं। तीन ही बंधन समुद्र में बताए गए हैं। उतने ही बंधन अंतरिक्ष में बताए गए हैं। आप परम जनक हैं। हम वरुण रूप में आपकी स्तुति करते हैं। हे बलवान मेघ, आप जिन जिन को सींचते हैं हम उन उन को देखते हैं। आपके खुरों के निशान हमने देखे हैं। यह आपकी कल्याणकारी रस्सी है जो ग्वालों व अमरता की रक्षा करती है। हम आपको मन से जानते हैं। स्वर्गलोक से नीचे की ओर गिरते हुए सूर्य को जानते हैं। आप जब पथ से जाते हैं तब आपके सिरे नीचे की ओर जाते हैं। हम उन सिरों को भी देखते हैं। आप सुगम हैं। हे हवि रूपी वायु, हम यहाँ आपके यज्ञ करने की इच्छा वाले उत्तम रूप को देखते हैं। आप गौ मंडल में जाते हैं। जब आपके लिए हवि का भोग लगाया जाता है, तब आप उसे और औषध रूप हवि को ग्रहण करने की कृपा कीजिए। हे अर्वन देव, हमारे रथ का आप अनुकरण करते हैं, हम आपका अनुकरण करते हैं। हमारी गायें व हमारी कन्याओं के भाग्य आपका अनुकरण करते हैं। हमारे व्रत का अनु, हमारे व्रत आपका अनुकरण करते हैं। हमने आपकी मित्रता पाई, देवताओं ने आपके पराक्रम का वर्णन किया है। हे अर्वन, यह घोड़ा सोने के सींगों वाला है, इसके पैर लोहे के हैं, इसकी गति मन जैसी तीव्र है। देवताओं ने इसे हवि के रूप में ग्रहण किया है। इंद्रदेव सबसे पहले इस घोड़े पर बैठे हुए हैं। अश्व पतले मध्य भाग वाले, बलवान, पुष्ट जांघों व वक्ष स्थल वाले हैं। वे दिव्य और हंसों की तरह एक पांत में चलते हैं। ये घोड़े स्वर्ग में स्वर्गिक आनंद पाते हैं। हे अर्वन, आपका शरीर ऊपर की ओर जाने वाला है, चित्त वायु जैसा गतिशील है। आपकी पताकाएं जंगलों में दावानल के रूप में विचर रही हैं। हे अर्वन, हवि गतिशील मन की तरह तेजी से ऊपर की ओर जाती है। इसका धुआं आगे की ओर ले जाया जाता है। नाभि इसका अनुकरण करती है। पीछे पीछे पाठ करते हुए कविगण चलते हैं। हे अर्वन, आप ऊपर परम स्थान की ओर गमन कीजिए। आप माता पिता से मिलिए। यजमान देवताओं से जुड़े देवगण हमें अपार वैभव प्रदान करने की कृपा करें। हे अग्नि, आप समिधा युक्त और सर्वज्ञ हैं। आप मनुष्यों के यज्ञ में देवताओं को आमंत्रित करने की कृपा कीजिए। हम आपका आवाहन करते हैं। आप हमारे मित्र, चेतना संपन्न कवि व देवताओं के दूत हैं। हे अग्नि, आप तन के रक्षक हैं। आप रित को अच्छी जिह्वा से सींचते हैं। आप बुद्धि और मनन से यज्ञ की बढ़ोतरी करते हैं। आप हमारे यज्ञ को देवताओं तक पहुंचाने की कृपा कीजिए। हे अग्नि, आप प्रशंसित हैं। हम आपकी महिमा गाते हैं। आप श्रेष्ठ यज्ञ वाले, आप श्रेष्ठ यज्ञ कर्म वाले, पवित्र बुद्धिमान हैं। हम दोनों हवियों से आपका गुणगान करते हैं। हे अग्नि, आप देवताओं को बुलाने वाले, प्रार्थनीय, वंदनीय व वसुओं जैसे स्नेहशील हैं। आप आइए, आप देवताओं के होता हैं। आप देवताओं के लिए यज्ञ करने की कृपा कीजिए। ये कुशाएं प्राचीन हैं, पृथ्वी की प्रदर्शाओं में फैली हुई हैं। अदिति देवता के विराजमान होने के लिए इन कुशाओं को फैलाया जाता है। कुशाएं बिछाकर सुख से बैठा जा सकता है।
जैसे स्त्रियाँ श्रृंगार करके पति को थकान रहित करती हैं, वैसे ही दिव्य द्वार वाली विशाल देवियाँ देवताओं के लिए सुगमता से प्रयास करने वाली हों। यज्ञ में उषा और रात्रि देवी भली भांति सुशोभित होने की कृपा करें। दोनों देवियाँ दिव्य कार्य करने वाली विशाल आभूषणों से युक्त वह कपिश रंग की हैं। वे भली भांति अधिष्ठित होने की कृपा करें। विराट यज्ञ के दो दिव्य होता हैं। वे श्रेष्ठ वाणी वाले, वे श्रेष्ठ वाणी बोलने वाले हैं। वे पूर्व दिशा से निकलने वाले सूर्य की किरणों से यज्ञ करते हैं। वे मनुष्य को यज्ञ आदि श्रेष्ठ कर्म करने की प्रेरणा देते हैं। हमारे यज्ञ में भारती देवी, इड़ा देवी और सरस्वती देवी पधारने की कृपा करें। तीनों देवियाँ मनुष्यों को चेताने और कुश के आसन पर विराजने की कृपा करें। हे यज्ञकर्ता विद्वान, आज आप त्वष्टा देव की पूजा करें, जो स्वर्ग लोक, पृथ्वी लोक आदि सभी लोकों की रचना करते हैं। हे यजमानों, आप देवताओं को पाथेय प्रदान कीजिए। आप देवताओं की आहुतियों को मधुर घी से सींचिए। वनस्पति देव, समिता देव और अग्नि इन हवियों को ग्रहण करने की कृपा करें। हे अग्नि, आप उत्पन्न होते ही देवताओं को नेतृत्व करते हैं। आप देवताओं का आवाहन करते हैं। आप पूर्व दिशा में ज्योति स्वरूप स्थित हैं। देवगण आपके मुख में स्वाहाकार रूप से समर्पित आहुति ग्रहण करते हैं। हे अग्नि, आप अज्ञानी और ज्ञानी बनाते हैं। आप अपरूप को सुंदर रूप प्रदान करते हैं। आप उषा देवी के साथ उत्पन्न होते हैं। युद्ध के लिए जाते हुए कवचधारी बादल की भांति शोभित होते हैं। वीर घायल हुए बिना जीते वह आपकी कवच की महिमा आपकी रक्षा करने की कृपा करें। धनुष से हम गायों को जीतें, धनुष से हम सदा युद्ध व मार्ग जीतें। धनुष शत्रु का बुरा करने वाला हो, धनुष से हम सारी प्रदिशाओं में जीतें। धनुष की प्रत्यंचा को योद्धा कान तक खींचे, उस समय ऐसा लगता है जैसे योद्धा उसका मित्र है। वह उसके कान में कुछ कहना चाहती है। वह प्रत्यंचा युद्ध में विजय दिलाने वाली है। वह प्रत्यंचा धनुष पर चढ़कर अत्यंत आवाज करती है। बाण उसका मित्र है, वह उससे मिलती है। जैसे बेटे को माँ गोद में ले लेती है, वैसे ही प्रत्यंचा बाण को धारण करती है। यह प्रत्यंचा समान मन वाली स्त्री जैसा आचरण करती है। यह डोरी शत्रुओं का संहार करे। यह डोरी झनझनाती हुई अमित्रों का विनाश करने की कृपा करे। यह तरकश बहुतों का पिता है, बहुतों से इसके पुत्र हैं, इसके संरक्षण में रहते हैं। तरकश पीठ पर बंधता है, यह सेना के सभी योद्धाओं पर विजय पाता है।
रथ पर बैठा हुआ अच्छा सारथी जहां जहां चाहता है वहां वहां अश्वों को ले जाता है। लगाम की भी प्रशंसा की जानी चाहिए। वे घोड़ों के मन को अपने नियंत्रण में रखती हैं, जहां चाहती हैं वहीं उन्हें लेकर जाती हैं। घोड़ों की लगाम जिनके हाथ में है वे लोग तीव्र घोष करते हैं। घोड़े रथ के साथ जाते हैं, वे अपने पैरों से शत्रुओं को रौंदें, अश्व शत्रुओं का नाश करते हैं। रथ वाहन इसका नाम है, जहां आयुध रखते हैं, जहां कवच रखते हैं। अच्छे मन वाले होते हुए हम सभी इस रथ में बैठें। हमारे रथ सदन में रहने वाले पालक आयुधारी, संरक्षी, सहनशील, शक्तिमान, गंभीर, अच्छी सेना से संपन्न व अतीव बलशाली हैं। वे संकल्पशील और शत्रुओं का मुकाबला करने वाले हैं। ब्राह्मण गण, पितृगण व सोमरस पीने वाले हमारी रक्षा करें। कल्याणकारी देव हमारी रक्षा करें। स्वर्ग लोक और पृथ्वी लोक हमें पापों से रोकें। पूषा देव हमारी रक्षा करें। अवरोधों व पापों को हम से दूर करें। कोई पापी हम पर शासन न कर पाए। बाण अच्छा पंख धारता है, इसके दांत शत्रु को ढूंढ लेते हैं। यह शत्रुओं पर गिरता है, जहां कहीं शत्रु जाते हैं वहां यह शत्रुओं पर गिरता है। बाण हमारे लिए अहानिकर व कल्याणकारी हो। हे बाण, आप सरल रहिए, आप हम पर मत गिरिए, हमारे तन पत्थर की तरह सख्त हो जाएं। सोमदेव हमारी ओर बोलें, अदिति देव हमें सुख देने की कृपा करें। हे अश्व प्रेरक चाबुक, आप दोनों घोड़ों को आगे बढ़ने की प्रेरणा दें। चेते हुए मन वाले घुड़सवार घोड़ों के उभरे अंग पर चोट करते हैं, उनके पुट्ठों पर चाबुक चलाते हैं। चाबुक घोड़ों को प्रेरित करने वाले हों। सांप की तरह बाहु से लिपटता, प्रत्यंचा के प्रहार को हटाता, विद्वान वीर पुरुष सब की ओर से रक्षा करता है। वीर सभी शत्रुओं को मारकर रक्षा करता है। रथ वनस्पति से बना हुआ है, रथ हमारा मित्र हो। सुवीर इसके द्वारा युद्ध में पार पाएं। हम गायों से जुड़े रहें, हम वीरता पूर्वक स्थित रहें, वीर सभी को जीत सकें। हे पुरोहितों, आप स्वर्ग और पृथ्वी के तेज को सर्वत्र फैलाइए। वनस्पति से उगे प्राप्त हुए तेज को सर्वत्र फैलाइए। जल के साथ प्राप्त हुए तेज को सर्वत्र फैलाइए। इंद्र के वज्र की तरह हम रथ को यज्ञीय कार्य में लगाएं। रथ सूर्य की किरणों के समान चमकता है। हे रथ, आप दिव्य इंद्र के वज्र जैसे वह मरुतों की सैन्य शक्ति की भांति दृढ़ हैं।
<coughs> आप मित्र देव के गर्भ व वरुण देव की नाभि हैं। रथ में बैठे देवता हमारे द्वारा भेंट किए गए हवि को ग्रहण करने के तृप्त होने की कृपा करें। हे दुंदुभी, आप पृथ्वी व स्वर्ग स्वर्ग लोक को गुंजाइए। आपको पूरा जगत जान व मान सके। आप देवों व इंद्रदेव से प्रेम रखते हैं। आप शत्रुओं को हमसे दूर रखने की कृपा करें। हे दुंदुभी, आपकी आवाज़ सुनकर ही शत्रु क्रंदन करने लगे। आप हमें तेजस्वी बनाइए। आप हमें पापों से दूर कीजिए। आप इंद्रदेव की मुट्ठी जैसे मजबूत होइए। हमारी सेना के पास जो शत्रु आए, आप पूरी तरह से उसका नाश कर दीजिए। हे इंद्रदेव, हमारे रथों की विजय पताका फहराइए। हम दुंदुभी बजाते हुए लौटें। हमारे समर्पित योद्धा घोड़े घूमते हैं। हमारे रथी जीतें, हमारे लोग जीतें। काली गर्दन वाला पशु अग्नि मेषी सरस्वती देवी, भूरे रंग का पशु सोम से, श्याम रंग का पूषा देव से संबंधित है। काली पीठ वाला पशु बृहस्पति देव व शिल्प बहुत से देवों से लाल रंग का पशु इंद्रदेव व चितकबरे पशु मरुददेव, बलवान पशु इंद्र और अग्नि, नीचे सफ़ेद रंग वाले सूर्य देव व एक पैर सफ़ेद और शेष काले अंगों वाले वेगशील पशु वरुण देव से संबंधित हैं। लाल चिन्ह वाला वृषभ ज्वाला वाले अग्नि नीचे स्थान से सफ़ेद रंग वाले दो पशु स्वीता देव, चांदी जैसे रंग की नाभि वाले दो पशु पूषा देव, ऊपर पीले रंग के सींग वाले दो पशु विश्व से वह चितकबरा पशु मरुत देव से संबंधित है। काला अज अग्नि मेष सरस्वती पतनशील पशु वरुण देव से संबंधित है। गायत्री छंद अग्नि से संबंधित है। त्रिवृत और रथांतर साम से स्तुति है। अष्टाकपाल पंचदेश वृत साम वाली स्तुति व ग्यारह कपालों वाली हवि इंद्रदेव के लिए है। जगती छंद और सत्रह स्रोत विश्वों से संबंधित है। वह रूप साम वाली स्तुति बारह कपालों में सुसंस्कृत करके रखी हुई हवि अनुष्टुप छंद वाली स्तुति मित्रा वरुण व इक्कीस स्रोत वाली स्तुति मित्रा वरुण के लिए है। वह रूप साम से मित्रा वरुण देव स्तुत है। पंक्ति पंक्ति छंद बृहस्पति देव से संबंधित है। बृहस्पति देव त्रिवर्ण से स्तुत है। बृहस्पति देव शाकवर साम से स्तुत है। चरु बृहस्पति देव के लिए है।
उष्णिक छंद स्वीता देव से संबंधित है। स्वीता देव प्रायश्चित व रैवत साम से स्तुत है। बारह कपालों से परिष्कृत हवि देवता हवि स्वीता देव के लिए रखी है। चरु प्रजापति से संबंधित विष्णु की पत्नी और अदिति देव के लिए यज्ञ से संबंधित पदार्थ समर्पित है। वैश्वानर देव के लिए बारह कपालों में परिष्कृत हवि है। अग्नि के लिए बारह कपालों में परिष्कृत और अनुमति देव के लिए आठ कपालों में परिष्कृत हवि है। इसी के साथ हमारा उनतीसवां अध्याय पूर्ण हुआ। अगले अध्याय के साथ हम फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए जय हिंद।